गाजर घास का संभव उप्योग गाजर घास का नियंत्रन उसके संभावित उप्योग द्वारा भी किया जा सकता है। गाजर घास के उप्योग का सबसे सरल एवं व्यभारिक तर्यका इसके द्वारा कमपोस्ट बनाना है। अच्छा कंपोस्ट बनाने के लिए गाजर घास के पौधों को फूल आने से पहले उखाड़ कर कम से कम 3 फिट गहरे गठे में परत दर परत दबा देना चाहिए। हर परत में गोबर युक्त पानी और यूरिया का छिड़काओ कर गठे को अच्छी प्रकार की मिट्टी के मोटे लेट से दबा कर बंद कर देना चाहिए। दो से तीन माह में गाजर घास से अच्छी कंपोस्ट बन जाती है। गाजर घास से वर्मी कंपोस्ट यानी केच्छुआ खाद भी तयार किया जा सकता है। गाजर घास से बनी कंपोस्ट में मुख्य पोशक तत्वों की मात्रा, गोबर खाद से दुगुनी और केच्छुआ खाद के लगबग समान होती है। गाजर घास का उप्योग काखस, पार्टिकल बोट, बायो गैस, जैविक कीट नाशक इत्यादी बनाने में भी किया जा सकता है।